My dear students, सभी को नमस्कार। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल ने सत्र 2022-23 के लिए नया ब्लूप्रिंट जारी कर दिया है। तो आप माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके ब्लूप्रिंट चेक कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट परीक्षा सत्र 2022-23 ब्लूप्रिंट कक्षा नौवीं से बारहवीं। तो इसमें आ, ये देखते हैं ब्लूप्रिंट कक्षा बारहवीं विषय जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी का। जी, इसमें है माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल हायर सेकेंडरी परीक्षा सत्र 2022-23 ब्लूप्रिंट ऑफ क्वेश्चन पेपर कक्षा बारहवीं विषय जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी और पूर्णांक है सत्तर यानी सेवेंटी मार्क्स का, समय रहेगा तीन घंटे का। तो आपको जो बायोलॉजी का पेपर होगा, ठीक है, वो सत्तर नंबर का होगा थ्योरी का पेपर, और तीस नंबर का प्रैक्टिकल का होगा। अब इसमें जो यूनिट है, यूनिट वाइज है, चैप्टर नहीं है, यूनिट है। जनन, इस यूनिट से टोटल सोलह नंबर का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से एक नंबर के सात क्वेश्चन आएंगे, दो नंबर के तीन क्वेश्चन आएंगे और तीन नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। फिर इसके बाद है अनुवांशिकी तथा विकास, इस इकाई से सोलह नंबर का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से एक नंबर के पाँच क्वेश्चन आएंगे, दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे, तीन नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। फिर इसके बाद है मानव कल्याण में जीव विज्ञान, इस इकाई से चौदह नंबर का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से एक नंबर के सात क्वेश्चन आएंगे, दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे और तीन नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। फिर इसके बाद है जैव प्रौद्योगिकी, जैव प्रौद्योगिकी से बारह नंबर का टोटल क्वेश्चन आएगा, जिसमें से एक नंबर के पाँच क्वेश्चन आएंगे, दो नंबर का एक क्वेश्चन आएगा और पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। पारिस्थितिकी से टोटल बारह नंबर का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से एक नंबर के चार क्वेश्चन आएंगे, तीन नंबर का एक क्वेश्चन आएगा और पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। इस प्रकार से टोटल सत्तर नंबर का आपका जो है पेपर रहेगा, जिसमें एक नंबर के टोटल अट्ठाईस क्वेश्चन रहेंगे, अट्ठाईस नंबर का रहेगा। दो अंक के जो है टोटल सोलह नंबर रहेंगे और तीन नंबर के टोटल बारह नंबर रहेंगे, ठीक है। और चार नंबर के एक प्रश्न रहेंगे, टोटल चार नंबर, और पाँच नंबर के टोटल दस नंबर रहेंगे, यानी दो क्वेश्चन रहेंगे। इस प्रकार से टोटल जो आपके क्वेश्चन बनेंगे वो उन्नीस क्वेश्चन रहेंगे, यानी बायोलॉजी में आपको जो टोटल क्वेश्चन आएंगे उन्नीस क्वेश्चन रहेंगे। उसमें इस प्रकार से है, चालीस परसेंट वस्तुनिष्ठ प्रश्न, चालीस परसेंट विषय परक प्रश्न और बीस परसेंट विश्लेषणात्मक प्रश्न होंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप जो है चालीस परसेंट आएगा, यानी अट्ठाईस नंबर का जो है आपका ऑब्जेक्टिव आएगा। फिर है प्रश्न क्रमांक एक से चार तक अट्ठाईस वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, ठीक है। एक से चार नंबर तक के जो भी प्रश्न हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है शुरू में ही रहेंगे। उनमें से सही विकल्प यानी मैच द कॉलम जो होगा और चूज द राइट ऑप्शन, सही विकल्प चुनिए, सात नंबर का रहेगा। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, इस तरह से सात नंबर रहेंगे, सात क्वेश्चन रहेंगे। सही जोड़ी बनाइए, सात क्वेश्चन रहेंगे, सात नंबर का रहेगा। एक वाक्य में उत्तर दीजिए, सात नंबर का रहेगा, सात क्वेश्चन रहेंगे। प्रत्येक प्रश्न पर एक अंक निर्धारित है। जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे सभी एक नंबर के रहेंगे, ठीक है। अब इसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को छोड़कर सभी प्रश्नों में आंतरिक विकल्प का प्रावधान होगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कोई भी आपको अथवा नहीं मिलेगा, ठीक है। जितना क्वेश्चन दिया है पूरे को हल करना होगा ऑब्जेक्टिव, लेकिन जो भी क्वेश्चन रहेंगे उसके अलावा, ऑब्जेक्टिव के अलावा सभी में आपको अथवा मिलेगा। तो आपको नहीं बन रहा है तो अथवा भी कर सकते हैं उस तरह से। अथवे का ऑप्शन जो है आपको हर एक क्वेश्चन में मिलेगा ऑब्जेक्टिव को छोड़कर, जो कि यह समान इकाई उप इकाई से तथा समान कठिनाई स्तर वाले होंगे। इन प्रश्नों की उत्तर सीमा निम्नानुसार होगी। अब इसमें जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे, जैसे कि अति लघुत्तरीय प्रश्न, very short answer type question, जो कि दो नंबर के रहेंगे, उनको लगभग तीस शब्दों में लिखना होगा। तो दो अंक के जो प्रश्न रहेंगे उनको आपको लगभग दो से तीन लाइनों में लिखना है। लघुत्तरीय प्रश्न यानी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जो कि तीन नंबर का रहेगा, उनको आपको लगभग पचहत्तर शब्दों में लिखना है, यानी लगभग तीन, सात से आठ लाइनों में। और विश्लेषणात्मक यानी जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेंगे, अगर चार नंबर का है तो आपको उनको एक सौ बीस शब्दों में लिखना होगा, यानी दस से बारह लाइनों में। और अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो आपको लिखना होगा लगभग एक सौ पचास शब्दों में, लगभग दस से पंद्रह लाइनों में। तो इस तरह से आपका ये प्रश्न पेपर बनेगा। और इसमें कठा कठिनाई का जो स्तर है, ठीक है, उसमें आपको चालीस परसेंट जो है सरल प्रश्न रहेंगे और पैंतालीस परसेंट सामान्य रहेंगे और सिर्फ पंद्रह परसेंट जो है कठिन प्रश्न रहेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप कठिनाई का स्तर भी देख सकते हैं। फिर आते हैं कि इस साल कौन-कौन से पाठ हटा दिए गए हैं जिनको नहीं पढ़ना है, ठीक है, या जिनका कोई भी संबंध नहीं रहेगा एग्जाम से, ठीक है। एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आएंगे। इसमें है सत्र 2022-23 कक्षा बारहवीं विषय जीव विज्ञान पाठ्यक्रम से हटाई गई विषय वस्तु, रिड्यूस्ड सिलेबस। तो अध्याय एक से जीवों में जनन हटाया गया है। फिर अध्याय नौ खाद्य उत्पादन में वृद्धि की कार्यनीति हटा दी गई है। और अध्याय सोलह जो है पर्यावरण के मुद्दे, इन चैप्टर्स को हटाए गए हैं, तो इनको आपको नहीं पढ़ना है। तो इस तरह से ये सिलेबस था बायोलॉजी का, इसका इंग्लिश वर्जन भी है तो आप चेक कर सकते हैं चैनल पे। बस इतना ही है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।